Hello guys, mechanics lecture number two में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग कुछ इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कस करेंगे जो kinematics में हम लोग अक्सर देखते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहले एक कॉन्सेप्ट आता है हमारे पास एंगुलर वेलोसिटी का, ठीक है। सो सबसे पहले बात करते हैं एंगुलर वेलोसिटी की। So angular velocity is represented by omega, that is equal to d theta upon में dt, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं rate of change of angle, ठीक है। ये फॉर्मूला आपने देखा होगा कई बार, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला हो गया एंगुलर वेलोसिटी का। एक फॉर्मूला होता है एंगुलर एक्सेलरेशन का। So angular acceleration is represented by alpha, that's equal to d omega by d t, ठीक है। इसको हम लोग मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं, अ, d omega divide by d t, और डी थीटा से इंटू करते हैं, डी थीटा से डिवाइड करते हैं, तो d omega by d theta, और d theta by d t कितना होता है, that's the omega, so omega. तो ये फॉर्मूला भी आ गया हमारे पास, ठीक है ना। अल्फा का फॉर्मूला आ गया हमारे पास एक, ठीक है। तो ये कुछ फॉर्मूले हैं, ये याद रखना है, ये फॉर्मूले हमें तभी यूज़ करने हैं, ठीक है, जब हमारे पास एक्सेलरेशन जो है वो वेरिएबल दिया हो। देखिए कोई खास फ़र्क नहीं है इन फॉर्मूलोज में। जैसे कि हम लोग पढ़ते थे, अ, जब हम लोग, अ, लीनियर एक्सेलरेशन की बात करते थे, जैसे कि ए, तो ए होता था v d v by d x, तो यहाँ पर भी वही है, बस ए की जगह अल्फा आ गया है, वी की जगह ओमेगा आ गया है, और जो थीटा है उसकी जगह एक्स आ गया है, है ना। तो एंगुलर के केस में अल्फ़ा यूज़ करते हैं और लीनियर के केस में ए यूज़ करते हैं, तो कुछ खास फर्क नहीं है इन दोनों में, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूले हमें कब यूज़ करना है, जब हमारे पास अल्फ़ा क्या हो, वेरिएबल दिया हो, ठीक है। लेकिन अगर अल्फ़ा हमें कांस्टेंट दिया हो, जैसे कि वहाँ पे एंगुलर एक्सेलरेशन हमें कांस्टेंट दिया होता, यहाँ पे अगर हमें एक सेकेंड, वहाँ पे लीनियर एक्सेलरेशन हमें कांस्टेंट दिया होता, यहाँ पे अल्फ़ा कांस्टेंट दिया हुआ है। अगर अल्फ़ा कांस्टेंट दिया हो तो हम लोग काइनेमेटिक इक्वेशंस को कैसे लिख सकते हैं, जैसे वहाँ पे था v is equal to u plus a t, तो यहाँ पे यूज़ करेंगे omega is equal to omega naught plus alpha t. वहाँ पे हम यूज़ करते थे, अ, लीनियर, अ, एक्सेलरेटेड मोशन में, अ, s is equal to u t plus half v t square. यहाँ पे एस को हम थीटा से रिप्लेस करेंगे, theta is equal to omega naught t plus half alpha t square. और एक इक्वेशन होती थी हमारे पास v square minus u square is equal to two a s, तो यहाँ पे यूज़ करेंगे हम, अ, omega square minus omega naught square is equal to two alpha s को हम यूज़ करते हैं थीटा, ठीक है। तो जब हमारे पास एक्सेलरेशन कांस्टेंट दिया हो तो यहाँ पे, यहाँ पर तीन ये काइनेमेटिक इक्वेशंस यूज करेंगे। यहाँ पे ओमेगा नोट क्या है, यहाँ पर यह है इनिशियल वेलोसिटी, ओमेगा है हमारे पास फाइनल वेलोसिटी, है ना। और जो ओमेगा होता है ये थोड़ा ध्यान देने वाली बात है, ओमेगा जो है वो रेडियन पर सेकंड में होता है, रिवोल्यूशन पर सेकंड में नहीं होता है। अगर रिवोल्यूशन पर सेकंड में अगर आपके पास ऐसे बोलते हैं क्वेश्चन में कि, अ, the angular velocity is, given by some value with revolution per second. तो एक्चुअली में वो ओमेगा ना दे के आपको फ्रीक्वेंसी देते हैं। एक्चुअली में ओमेगा का फॉर्मूला होता है, ओमेगा होता है टू पाई बाई टी, ठीक है, और वन अपॉइंट टी क्या होता है, न्यू, तो टू पाई न्यू। तो एक्चुअली में अगर रिवोल्यूशन पर सेकंड दिया हुआ है तो वो न्यू की वैल्यू दी हुई है, तो उसको आपको टू पाई से इंटू करना पड़ेगा तब जाके ओमेगा आता है, ठीक है ना। सो और हम जानते हैं कि अगर हमें इस ओमेगा की डायरेक्शन को फाइंड करना है तो हम क्या करते हैं, तो यहाँ पे हम right hand thumb rule use करते हैं, जिसमें हम अपनी फिंगर्स को कर्ल करते हैं और जो भी रोटेशन की सेंस है उस तरफ अगर हम लोग रोटेट करते हैं अपना हैंड, मान लीजिए रोटेशन जो है ऐसे इस तरीके से हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से अगर रोटेशन हो रहा है तो अगर हम ऐसे अपनी राइट हैंड की फिंगर्स को कर्ल करते हैं तो जो थंब होता है, थंब बताता है हमें डायरेक्शन ऑफ ओमेगा, ठीक है। तो ओमेगा कहाँ से आएगा, ऊपर की तरफ आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके के कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं ये, ठीक है, ये हमें आने चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे बेस्ट तरीका होता है क्वेश्चन डिस्कस करने का, जिससे हमारे सारे के सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होने लगते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन लेते हैं, the angular velocity of particle, ठीक है, वेरीज विद टाइम, ठीक है। एक आपको एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है ओमेगा, जो कि टाइम के साथ वेरी कर रही है, और उसकी इक्वेशन दी हुई है, सपोज करते हैं two t i cap plus two j cap, ठीक है। So at what time the angle between angular velocity and angular acceleration is 60 degree. मतलब कि हमें टाइम पीरियड फाइंड करना है, किस टाइम पर जो एंगुलर वेलोसिटी है और एंगुलर एक्सेलरेशन है उनके बीच में एंगल कितना हो, 60 डिग्री हो। देखिए हमने देखा हुआ है वो टाइम से, जब हम लोग दो वेक्टर्स का स्केलर प्रोडक्ट करते हैं तो कैसे आता है, जैसे कि हमारे पास ओमेगा है और एक अल्फा है, है ना, एक ओमेगा है और एक अल्फा है, तो ओमेगा डॉट अल्फा करते हैं अगर हम लोग, तो क्या आता है हमारे पास, magnitude of omega, magnitude of alpha cos theta, और थीटा कितना दे रखा है हमें, 60 डिग्री दे रखा है, ठीक है। तो हमारे पास हमें क्या चाहिए, हमें ओमेगा चाहिए और अल्फा चाहिए, ठीक है। ओमेगा क्या दे रखा है हमें, ओमेगा दे रखा है इस two t i cap plus two j cap, ठीक है। और अगर इसका मोड निकाल दें तो कितना आएगा, वो आएगा four t square plus four root में, अगर फोर को बाहर निकाल दे तो टू, तो रूट ओवर कितना आ जाएगा हमारे पास ये टी स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो ये आ गया ओमेगा। अल्फा, अल्फा कैसे निकालें, इसी को कैसे करते हैं हम डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। So d omega divide by d t करेंगे तो अल्फा आ जाएगा हमारे पास। अल्फा इज इक्वल टू कितना होगा हमारे पास, आ, आ, इसका अगर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो तो कितना आएगा? टू आई कैप, है ना? टी तो टी सी टी कट जाएगा और ये जीरो हो जाएगा। तो ये आ गया अल्फ़ा की वैल्यू, ठीक है? तो अल्फ़ा आ गया हमारे पास, और इसका अगर हम मोड निकालेंगे तब भी वो टू ही आएगा, है ना? तो ओमेगा डॉट अल्फ़ा, ओमेगा की वैल्यू कितनी है? Two t i cap plus two j cap dot alpha की वैल्यू हमारे पास two i cap is equal to omega की वैल्यू है, ओमेगा की वैल्यू है two root over t square plus one, alpha की वैल्यू है हमारे पास टू, और कोस सिक्सटी, कोस सिक्सटी कितना होता है? वन अपॉइंट टू या, है ना? तो टू से टू तो ये कट गया। तो यहाँ पे आई कैप को आई कैप से करेंगे तो वन आ जाएगा, आई कैप को जे कैप से करेंगे तो जीरो हो जाएगा, है ना? So two into two four t is equal to two root over t square plus one, two two जब फोर कट काट देते तो कितना आ गया? Two t is equal to root over t square plus one, ऐसे करते स्क्वायरिंग कर देते बोथ साइड, तो कितना आएगा? Four t square is equal to t square plus one, तो ये आ गया three t square is equal to one, और टी स्क्वायर की वैल्यू आ गई वन अपॉन में three, which summarise the t is equal to one upon root three second. तो इतना टाइम लगेगा हमें जिस टाइम पीरियड पर जो एंगुलर वेलोसिटी है और एंगुलर एक्सेलरेशन है उनके बीच में जो एंगल है वो सिक्सटी डिग्री होगा, ठीक है। सो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अ, एक और क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। सो लेट करते हैं question, if velocity of particle varies with time, ठीक है, एक वेलोसिटी का हम इक्वेशन ले लेते हैं, ten i cap plus ten one minus t j cap, ये इरोडोव का क्वेश्चन है। सो आई थिंक सो यही वैल्यू थी ना, one minus t j cap. Okay, so at what time the angle between velocity vector and a vector is sixty degree. So इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, देखिए सेम वही क्वेश्चन है, एक बार इसको आप लोग ट्राई करके देखिए खुद से, ठीक है। वही है हमारे पास वी और ए को हम लोग अगर हम डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो v vector dot a vector is equal to v a cos sixty degree, ठीक है। तो हमें वी वेक्टर दिया हुआ है, ए वेक्टर हम निकाल लेंगे इसको डिफ्रेंशिएट करके। तो इसको अगर हम वी वेक्टर लिखे तो ten i cap plus ten one minus t j cap, ठीक है। इसी को अगर हम d v by d t कर लेते हैं तो हमारे पास आ जाएगा ए, तो इसको कर लेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टेन माइनस टेन टी मतलब क्या हो जाएगा माइनस टेन, है ना, ए आ गया माइनस टेन जे कैप, ठीक है। ये आ गया एक्सेलरेशन हमारे पास। वेलोसिटी का अगर हमें मोड निकालना है क्योंकि हमें यहाँ पे चाहिए ना मोड, तो v कितना आएगा, इसको रूट लगा लेंगे, hundred plus hundred one minus t का होल स्क्वायर। सो कितना आ गया, हंड्रेड को बाहर निकाल देते टेन आ जाएगा, तो one plus one minus t का होल स्क्वायर, ये आ गई वेलोसिटी की वैल्यू। और ए तो हमारे पास टेन ही आ जाएगा, है ना, अब पुट करके देखते हैं ए वी की वैल्यू कितनी है। वी की वैल्यू ये है, अगर इसको हम ए के साथ डॉट करेंगे तो हमें पता है ए के पास क्या है, ए के पास है जे कैप, तो जे कैप से जे कैप ही सिर्फ सोल्व होगा, क्योंकि जे कैप से हम आई कैप को सोल्व करेंगे तो वो जीरो हो जाएगा। तो कितना आएगा, टेन टेन जा हंड्रेड माइनस भी है ना, तो minus hundred one minus t is equal to V की वैल्यू कितनी है, वी की वैल्यू है हमारे पास ये ten root over one minus one plus one minus t का होल स्क्वायर, और ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू टेन और कोस सिक्सटी होता है वन अपॉइंट टू। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो गई, माइनस को अंदर इंटू करते तो कितना होगा, टी माइनस वन हो जाएगा ना, is equal to root over one plus one minus t का होल स्क्वायर, और ये टू भी वहाँ जाएगा तो कितना हो जाएगा, है ना। ऐसे करते हैं, ठीक है, बोथ साइड ना स्क्वायरिंग कर लेते हैं, एक ही तरीका है। तो स्क्वायरिंग करेंगे तो यहाँ पे कितना आएगा, टू को कॉमन ले लेते हैं तो कितना आएगा फोर, और फोर, और स्क्वायरिंग करेंगे वन माइनस टी लिखे या टी माइनस वन लिखे, अभी जो है वैसे लिखते हैं टी माइनस वन का whole square is equal to one plus one minus t का होल स्क्वायर, है ना। ऐसा करते हैं, हाँ, इसको क्या करते हैं, अगर माइनस कॉमन भी ले ले तो स्क्वायर से वो प्लस बन जाएगा, तो मतलब वन माइनस टी का whole square is equal to one plus one minus t का होल स्क्वायर। इसको वहाँ भेजते तो फोर में से वन गया तो थ्री वन माइनस टी का whole square is equal to one. So कितना आ गया, ये आ गया वन अपॉन में three is equal to one minus t का होल स्क्वायर और वन माइनस टी का whole one by root three, और यहाँ से जो टी की वैल्यू हमारे पास आएगी, so t is equal to one minus one by root three. So this is the time period. ठीक है, देखिए क्वेश्चन देखिए इतनी मुश्किल नहीं है, अगर कॉन्सेप्ट पता हो तो हम लोग बहुत आराम से कर सकते हैं इसको, ठीक है ना। तो ये तो हो गया, स्क्वायरिंग वहाँ गई तो रूट बन गया ना, तो प्लस माइनस में आना चाहिए ना, ये प्लस माइनस में आना चाहिए ना दोनों, ये स्क्वायर वहाँ गया तो रूट में, रूट में तो वैल्यू प्लस माइनस में आती है ना, मतलब कि टी को वहाँ भेजा तो वन माइनस, तो मतलब वन प्लस भी तो हो सकता था यहाँ पर, मतलब माइनस में वैल्यू भी हो सकती है और प्लस में भी हो सकती है, दोनों वैल्यू पुट करेंगे तो हम लोग प्लस वाले को कंसिडर करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर टाइम पीरियड जो है ना, मतलब हम लोग कभी भी नेगेटिव में नहीं ले, क्योंकि इसको सोल्व करेंगे तो कहीं ना कहीं वैल्यू नेगेटिव में भी आ सकती है ना, नीचे वन आएगा तो नेगेटिव में भी आ सकती है। हम नेगेटिव में क्यों निकालें, हम पॉजिटिव निकालेंगे ना। तो this is the time period, okay. So अब हम जो है ना Relative velocity का कॉन्सेप्ट डेवलप मतलब डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। Most important, most important concept in the mechanics, ठीक है। अगर हम Relative velocity का कॉन्सेप्ट आता है तो हम आगे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मतलब हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, और क्वेश्चंस तो बाद में है, पहले हम लोग कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं। So what is the question, what is the concept behind the relative velocity, and concept को भी छोड़ते पहले बात करते हैं what is actually a relative velocity. So ऐसे करते हैं Relative velocity का हम लोग कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
सो फर्स्टली हेडिंग डालते हैं Relative velocity, ठीक है। फिर बोल रहा हूँ ये वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको आता है अगर, बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो एक बार आप इसको ढंग से देखिए, ठीक है। देखिए Relative velocity होती क्या है, सबसे पहले velocity of an object with respect to the other object is called relative velocity. देखिए Relative velocity को समझने के लिए मैं आपको एक, एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। सपोज कीजिए आप किसी कार में आप, आप जा रहे हैं, ठीक है, आपके फ्रेंड्स हैं और आप सब हो, ठीक है, ठीक है, ये सब आप बैठ, सब बैठे हो, ठीक है, इसमें, और एक दूसरी कार जो है ना बड़ी स्पीड में आती है, ठीक है, और वो आपकी कार से जो है आगे निकल जाती है, ठीक है। हाईवे में ऐसे कभी कभी होता है ना, हम लोग देखते हैं अरे वो कार तो हमसे आगे निकल गई, ठीक है। तो आपकी कार में कोई बैठा हुआ है, सपोज आप ही बैठे हो और आप देख रहे हो कि मतलब ये कार जो है मेरे से आगे निकल गई, जो सामने वाली कार थी ये तो मेरे से पीछे थी, अभी आगे कैसे निकल गई। तो मैं पूछता हूँ कि आपको पता कैसे चला कि ये कार जो है आपकी कार से आगे निकल गई? आपको तब पता चला जब आपने अपनी कार की वेलोसिटी को इस कार की वेलोसिटी से क्या किया, रिलेट किया। एक्चुअली में इसी को हम Relative velocity कहते हैं, है ना, कि relative velocity of object A with respect to object B, है ना। तो ठीक है, एक्चुअली में जो वेलोसिटी है वो एक एब्सोल्यूट क्वांटिटी नहीं है। तो एक्चुअली में जो वेलोसिटी है किसी भी ऑब्जेक्ट की वो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स या डिफरेंट प्लेसेस के लिए डिफरेंट हो सकती है। क्योंकि देखिए जैसे कि हम एरोप्लेन को देखते हैं, तो अगर हम एरोप्लेन को, अगर हम लोग ऑब्जर्वर है तो हमें लगता है कि एरोप्लेन उड़ रहा है, तो इसकी स्पीड कितनी कम लगती है जब हम देखते हैं, लेकिन एक्चुअल में हम जानते हैं स्पीड उसकी बहुत ज़्यादा होती है, है ना। तो मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी है वो ऑब्जर्वर पर डिपेंड करती है कि कौन उसको ऑब्जर्व कर रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग वेलोसिटी जो है अलग-अलग भी हो सकती है, ठीक है ना। और इसमें हम लोग काफ़ी चीज़ें एज्यूम करते हैं कि अगर आप ऑब्जर्वर हो, आप किसी जगह पे स्टैंड होकर किसी ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व कर रहे हो, तो आपको ये लेट करना होगा कि जो भी प्लेस ऑफ ऑब्जर्वर है वो रेस्ट पर है। मतलब कि जो ऑब्जर्व करता है उसको हम लोग रेस्ट पे मानते हैं। जैसे कि अगर सपोज कीजिए आप किसी एलिवेटर पे, आप अगर किसी एलिवेटर पे आप, ठीक है, आप खड़े हो, ठीक है, और आप, अ, चल रहे हो, ठीक है, या फिर आप रुके हो वहाँ पर, ठीक है, तो आप किसी ऑब्जेक्ट को अगर आप जो है रिलेट, मतलब किसी ऑब्जेक्ट को अगर आप देख रहे हो कि जो मोशन कर रहा है, तो आप जो, आप जो ऑब्जर्वर हो तो आपको ये लेट करना पड़ेगा कि आप जो है रेस्ट पर हो, ठीक है, तभी आप उसकी जो है ना वेलोसिटी फाइंड कर सकते हो। मतलब कि we have to assume that the place of observer is at rest with respect to the observer standing on it. मतलब जो ऑब्जर्व, सीधी सी, सीधी सी बात है कि जो ऑब्जर्वर, ऑब्जर्व करता है, ठीक है, तो उसकी जो ऑब्जर्वेशन है उसको हम लोग रेस्ट पे लेके चलते हैं। मतलब वो रेस्ट पे रहेगा तभी तो हम वो किसी दूसरे की वेलोसिटी को मेजर कर सकते हैं। मतलब कि अगर आप, आपकी कार चल रही थी ना तो आपको एक पर्टिकुलर इंस्टेंट टाइम पे लेट करना पड़ेगा कि आपकी कार रेस्ट पे है, अगर आप ऑब्जर्व कर रहे हो दूसरी कार की वेलोसिटी को, ठीक है ना। तो मान लीजिए वेलोसिटी ऑफ कार ए है, ठीक है, किसी कार ए की वेलोसिटी जो है, जिसको मान लीजिए आप ये कार ए है, ये कार बी है, ठीक है, तो आप जो है ना मतलब मतलब कि आप जो है ऑब्जर्व कर रहे हो ना, तो ऑब्जर्व कौन कर रहा है, बी कर रहा है, है ना। Observe velocity of object A with respect to B, मतलब वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट ए, इसको ऐसे बोलते हैं, velocity of object A with respect to B. या फिर अगर मैं बोलूँ वी बी ए तो इसका उल्टा हो जाएगा, velocity of object B with respect to A, ठीक है। तो देखिए दोनों की जो वेलोसिटीज़ है वो क्या है, एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है, ठीक है। तो अब इसका Relative velocity का फॉर्मूला क्या होता है उसको भी एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। So what is the formula of relative velocity. So formula के लिए हम एक फिगर बना लेते हैं अच्छी सी, ठीक है। मान लीजिए कोई इनिशियल पॉइंट ये है, तो ऑब्जेक्ट ए है और ये कोई ऑब्जेक्ट मान लीजिए बी है, ठीक है। तो ये हमारे कोई रेफरेंस पॉइंट ले लेते हैं। रेफरेंस पॉइंट से जो डिस्टेंस है ओ का ए से, उसको मान लेते हैं हम आर ए, और ओ से बी का जो डिस्टेंस है उसको मान लेते हैं आर बी, ठीक है। और ए से बी का जो डिस्टेंस है उसको मान लेते हैं हम लोग, आ, उसको आर मान लेते हैं, या डेल्टा आर, जो भी मान सकते हैं, ठीक है। तो what is R A, R A is the position vector of A, R B is the position vector of B. So अगर हम यहाँ पे ट्रायंगल वेक्टर लो लगाए, ट्रायंगल वेक्टर लो क्या होता है कि सेम ऑर्डर में जो भी वेक्टर दिखते हैं उनको ऐड कर देते हैं, और जो अपोजिट ऑर्डर में होता है उसको हम रिजल्टेंट मान लेते हैं। देखिए सेम ऑर्डर में है, सेम, देखो ये एरो ये इसकी भी ऊपर की तरफ, मतलब, मतलब ऐसे tail head tail head tail head है ना, हेड टेल उल्टा हो गया ना यहाँ पर, तो ये रिजल्टेंट हो गया। तो कैसे लिख सकते हैं इसको, R A plus R A plus R, ये आपने पढ़ा होगा ना triangle of vector addition, R A plus R is equal to R B. तो यहाँ पे हम आर के लिए क्या लिख सकते हैं, R B minus R A. और अभी हमने सीखा R B minus R A को क्या मतलब लिख सकते हैं, लिख सकते हैं आर बी ए, मतलब, मतलब कि position vector of B with respect to A is equal to R B minus R A. अगर इसको हम डिफ्रेंशिएट कर दें एक बार, तो यहाँ पे जो है हमें क्या मिल जाएगी, वेलोसिटी मिल जाएगी, ठीक है। तो कितना होगा, V B A is equal to V B minus, तो ये भी लिखने का तरीका आ गया कि अगर हमारे पास वी बी ए दिया, दिया हो तो कैसे लिखेंगे, V B minus V A. मान लीजिए अगर ऑब्जेक्ट अगर लिखा हो वी ए बी, जैसे वी ए बी है तो इसको लिख सकते हैं V A minus V B, ठीक है। सो ये तो समझ में आ गया। आगे बात करते हैं कि मैग्नीट्यूड वाला फॉर्मूला क्या होता है। So what is the formula of magnitude.
मैग्नीट्यूड फॉर्मूला क्या होता है। तो सपोज करते हैं कि एक ऑब्जेक्ट है जिसकी वेलोसिटी है v one along this direction, एक वेलोसिटी, एक ऑब्जेक्ट है जिसकी वेलोसिटी है वी बी या v two along this direction, ठीक है, और इनके बीच में एंगल कितना है, थीटा है। तो हम जानते हैं कि अगर मुझे मान लीजिए लिखना है कि velocity of one with respect to two, तो इसका मतलब क्या होगा, v one minus v two. यह तो देखिए हमें पहले पता चल गया। तो we one कैसा है इस डायरेक्शन में और we to कैसा है माइनस में है, तो माइनस में करने के लिए क्या होगा, इस तरफ इसके अलोंग मान लीजिए अगर इस डायरेक्शन के अलोंग अगर वेक्टर we to positive है तो इसके अगेंस्ट कैसे करेंगे, इसको नेगेटिव करने के लिए इसके अपोजिट एक लाइन ड्रॉ करेंगे। So this is the V two, ये हमने सीखा हुआ है क्लास इलेवंथ में। और ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल हो जाएगा थीटा है, पूरा वन एटी है, तो ये वन एटी माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। सो अगर हम इसका मैग्नीट्यूड निकालें वी वन टू का तो कितना आएगा, ये भी हमने सीखा हुआ है क्लास इलेवंथ की चीज़ है ये। तो मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला क्या होता था, V one square plus V two square plus two V one V two cos theta, और कोस थीटा कितना है, थीटा ये है या ये एंगल है, तो हम जानते हैं we one और माइनस we to के बीच में हमें एंगल निकालना है, we one और माइनस we to के बीच में एंगल निकालना है, तो कितना होगा, वो एंगल होगा वन एट्टी माइनस थीटा। और हम ये बहुत भली बातें जानते हैं कि जो वन एट्टी माइनस थीटा होता है कोस का सेकंड क्वाड्रेंट, मतलब कि नेगेटिव होगा ना, तो मतलब V one square plus V two square minus two V one V two cos theta. This is the formula of magnitude of relative velocity, ठीक है। ऐसी अगर एक्सेलरेशन का फाइंड की जाए, मतलब रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या होगा, तो ये भी आसान है। तो मान लीजिए वी ए बी निकालना है, तो V A sorry A A B निकालना है, तो A A minus A B, vector sign लगाना ना भूले, ठीक है, ठीक है। अब बात आत, आ, बात करते हैं कि Relative velocity या रिलेटिव एक्सेलरेशन जो भी है, तो मतलब उसको हम लोग यूज़ कैसे कर सकते हैं ना, कैसे हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं किसी वेल-, अ, किसी पार्टिकल की वेलोसिटी, रिलेटिव वेलोसिटी या रिलेटिव एक्सेलरेशन का इस्तेमाल करके। सो, देखते हैं इसका तरीका क्या है। सो एप्लीकेशन हेडिंग डाल देते हैं, एप्लीकेशन, ठीक है। तो इसमें क्या तरीके होते हैं, मतलब किसी भी मतलब, अ, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, टू सॉल्व प्रॉब्लम, ठीक है। तो तरीका वन क्या है कि by considering motion of both object, ठीक है। और सेकंड होता है by assuming one object is at rest, uh, and other object is moving with respect to या with, with relative velocity and relative acceleration. मतलब कि किसी भी प्रॉब्लम को अगर आप सोल्व कर रहे हो तो आपको कुछ तो कंसिडरेशन करनी पड़ेगी ना यहाँ पर। तो कंसिडरेशन हम क्या कर सकते हैं, पहली कंसिडरेशन कि दोनों के दोनों ऑब्जेक्ट जो है वो मोशन कर रहे हैं, ठीक है, पहली चीज़ तो ये, ये आपको लेट करना पड़ेगा कि दोनों के दोनों ऑब्जेक्ट जो है मोशन कर रहे हैं, या फिर आप ये लेट करो कि एक ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है और जो दूसरा ऑब्जेक्ट है वो Relative velocity के साथ मूव कर रहा है, ठीक है। ये दो, दो में से कोई भी आपको एक जो है ना लेट करना पड़ेगा अगर आप Relative velocity का जो है क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, ठीक है। सो ठीक है, मान लीजिए अगर कोई ऑब्जेक्ट ए है, ठीक है, जो कि वी ए वेलोसिटी से मूव कर रहा है, कोई ऑब्जेक्ट बी है जो कि वी बी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तो आप कैसे लेट करोगे? या तो आप ऐसे लेट कर लो यहाँ पर कि, अ, जो ऑब्जेक्ट नंबर ए है वो, ठीक है, वो मूव कर रहा है और ऑब्जेक्ट नंबर बी जो है लेट कर लो कि वो रेस्ट पर है, ठीक है। ये तरीका है सोल्व करने का, उसको लेट कर लो कि वो रेस्ट पर है और जो दूसरा होगा ऑब्जेक्ट नंबर ए वो Relative velocity से मूव कर रहा होगा वी ए बी से, या फिर एक्सेलरेशन लेना होगा तो एक्सेलरेशन ए बी से, ठीक है। तो ये तरीके।